दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज का सेशन में जैसे कि संडे है, मैंने बताया था बीच बीच में हिंदी की क्लासेस लेके आऊँगा, तो आज मैं हिंदी आपको बताऊंगा। हिंदी में जो टॉपिक है मैंने संधि पकड़ रखा है, जिसमें बहुत लोगों को डिफ़िकल्टीज होती है, बहुत लोगों को परेशानी होती है। वो मतलब या तो तुक्का लगा के आ जाते हैं, बैठ गया तो बैठ गया, मतलब एक सिस्टमेटिक तरीके से लोगों ने संधि नहीं पढ़ी होती है। मैं आपको सिखाऊंगा आज, और आपको पहले वो चीज़ें पढ़ाऊंगा जो आपके सिलेबस में उसने संधि में लिख रखी है, कौन-कौन से पार्ट दिए हैं। जनरली उसने वहाँ पे मैंने देखा तो जो उसने व्यंजन संधि है और जो विसर्ग संधि उसको नहीं दिया है, उसने सब स्वर संधि के अंदर के पार्ट्स दे रखे हैं। हम पहले स्वर संधि के पार्ट पढ़ेंगे, उसके बाद अगर आप लोग कहोगे कि आपको वो भी पढ़ना है तो आप मुझे कमेंट करके बता देना, मैं आपको वो भी चीज़ें सिखा दूंगा। दूसरी बात, कल जो लास्ट सेशन था मेरा एनसीईआरटी ज्योग्राफी का सेशन था, उसमें कुछ लोगों को थोड़ा सा कन्फ्यूजन है। उसमें मैं एक चीज़ बता देता हूँ। मैंने एक जगह पे कहा था लास्ट में कि जो मानस अभ्यारण्य है वो एक सींग वाले गैंडे के लिए भी जाना जाता है। वो वास्तव में जाना जाता है। मानस अभ्यारण्य में भी आप देखेंगे एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है, लेकिन एकमात्र जो प्रसिद्ध नेशनल अभ्यारण्य यानी राष्ट्रीय अभ्यारण्य गैंडे के लिए एक सींग वाले, वो है कौन सा? काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य। काजीरंगा कहाँ पड़ता है? आसाम में पड़ता है, ठीक है। आप उसको करेक्शन कर लेना। मानस गलत नहीं है, मानस में भी पाए जाते हैं, लेकिन प्रसिद्ध है काजीरंगा, ठीक। दूसरी चीज़ मैंने कहा था कि सिर्फ एनसीईआरटी की क्लासेस के हिसाब से मैं नोट्स बनवाऊंगा, बाकी चीज़ें जब हम पर्टिकुलर ज्योग्राफी पढ़ेंगे यानी अपवाह तंत्र वगैरह, नदियाँ वगैरह, जब भी मैं आपको पढ़ाऊंगा वहाँ सब चीज़ें आपकी कवर हो जाएंगी, ठीक है, आप टेंशन मत लेना। तो उसमें जब मैं आपको पंचनद पढ़ा रहा था, एक चीज़ छूट गई थी उसमें व्यास नदी, व्यास नदी को भी आप क्या कर देना, पंचनद में ऐड कर देना। इस सिंध की जो पांच सहायक नदियाँ हैं वो जो झेलम, चिनाब, रावी और व्यास और सतलज है, ठीक है, आप ऐसे कर देना, व्यास नदी सतलज से मिल जाती है, इसलिए मेरा वहाँ पर छूट गया था, तो आप उसको ऐड कर लेना, ठीक है। वो दिया नहीं था इसलिए मैंने किया नहीं वहाँ पे, आप लोग उसको सुधार लेना, ठीक है। आज का जो सेशन रहेगा वो किसका रहेगा? संधि का रहेगा, ठीक है। एक बार इसको बहुत अच्छे से मैं आपको समझाऊंगा, इसको ज़िंदगी में आप कभी नहीं भूलोगे, इस तरीके से मैं आपको ये चीज़ समझाऊंगा कैसे करते हैं, ठीक। पहली चीज़ हम इसके सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है। इससे पहले मैं संधि पढ़ाऊँ, दो चीज़ें उम्मीद करता हूँ आपको आनी चाहिए, ठीक है। वो हमारा यहाँ पे टॉपिक नहीं है लेकिन फिर भी आपको आनी चाहिए। वो क्या चीज़ होती है? एक तो स्वर होते हैं, ठीक है, और एक होते हैं वर्ण, क्या कहते हैं, व्यंजन। स्वर और व्यंजन, ये आपको आना चाहिए, ठीक। स्वर क्या होते हैं? जिसको मतलब जिसके जिसको बोलने के लिए किसी और चीज़ की सहायता नहीं चाहिए होती। आप सीधे सीधे समझ लीजिए, ओ आ वाली जो सीरीज है, ठीक है, ये क्या कहलाती है? स्वर कहलाती है। आप इसके नोट्स बनाएंगे संधि के, जैसे जैसे मैं कह रहा हूँ वैसा वैसा करना। संधि आने से पहले दो चीज़ों का ज्ञान होना चाहिए। एक तो स्वर क्या होते हैं, अ आ इ ई उ ऊ जो होता है वो क्या होता है, स्वर होता है। दूसरा व्यंजन, व्यंजन क्या होते हैं, क ख, ठीक है, ग, ये जो सीरीज होती है ये क्या कहलाती है, व्यंजन कहलाती है। और जो व्यंजन होती है वो स्वर की सहायता से ही बोले जाते हैं, मतलब उसमें कहीं ना कहीं स्वर का रोल होता है, ठीक है। क को बोलिए एक बार, क, अ भी आ रहा है पीछे से, ख को बोलिए ख, अ आ रहा है पीछे से, ठीक है। यानी कहीं ना कहीं इसमें किसका रोल होता है, स्वर का भी रोल होता है, ठीक। स्वर आना चाहिए आपको, व्यंजन आना चाहिए। ऐसे ही एक बार स्वर लिख लेना कि स्वर आना चाहिए, हमें व्यंजन भी आना चाहिए, तब जाके आप क्या सीखेंगे, संधि सीखेंगे, ठीक है। हम क्या शुरू करते हैं, सबसे पहले संधि शुरू करते हैं, ठीक है। देखिए संधि को इंग्लिश में बोला जाता है ज्वाइनिंग। क्या? ज्वाइनिंग, ठीक। अब इसको समझने से पहले सबसे पहले इसकी डेफिनेशन क्या क्या पूछ सकता है, देखो एक तो परिभाषा कि संधि क्या होती है, दूसरा क्या पूछ सकता है संधि के कितने प्रकार होते हैं वो हम देखेंगे, तीसरा पूछ सकता है पर्टिकुलर प्रकार की डेफिनेशन, तीन प्रकार, चौथा क्वेश्चन पूछ सकता है कोई वर्ड दिया होगा इसमें कौन सी संधि है, चार चीज, पांचवा दिया होगा कोई वर्ड दिया होगा इसका संधि विग्रह करना होगा, यानी संधि में उसको तोड़ना होगा, ये प्लस ये बराबर ये, पांच क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन विग्रह दिया होगा उससे वर्ड कौन सा तैयार होगा, छह क्वेश्चन। या सातवां जो बहुत हार्ड लेवल का है वो अगर पूछता है वो क्या दिया होगा, स्वर या व्यंजनों का मेल करके बोलेगा कि इसका क्या बनेगा, जैसे सपोज अ प्लस आ दे दिया, यानी इससे क्या मिलके बनेगा, ठीक है। सात टाइप के क्वेश्चन से ऊपर संधि से नहीं पूछेगा। और मान के चलो हिंदी में सिलेबस दिया है, संधि का क्वेश्चन एक या दो नंबर का हमेशा से रहता है, ठीक है। देखिए स्वर आपको पता होंगे, व्यंजन आपको पता होंगे, ये तो होने ही चाहिए। जब भी पर्टिकुलर टॉपिक आएगा स्वर व्यंजन मैं आपको वहाँ पे समझाऊंगा ही समझाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले एक चीज़ लिख रहा हूँ, उसको देखना। ये मैंने क्या वर्ड लिखा, देव, यानी इसकी कोई ना कोई मीनिंग है, ये किसी का नाम हो सकता है, किसी भगवान के लिए मैं यूज कर रहा हूँ, यानी कहीं ना कहीं आप जानते हैं देव एक वर्ड होता है। दूसरा वर्ड क्या लिख रहा हूँ मैं, आलय। आलय मतलब जनरली घर के लिए यूज होता है, ठीक है। विद्यालय, विद्या का आलय, विद्या का घर, इस टाइप की चीज़, ये दोनों अपने आप में दो वर्ड हैं जो क्या करते हैं, एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, हिंदी में। संधि की परिभाषा मैं बता रहा हूँ, समझने की कोशिश करना मैं क्या कह रहा हूँ। देव शब्द लिखा मैंने, देव के पीछे क्या है देखो, दे वो, वो को बोलो, वो एक क्या है, व्यंजन है। बोलिए एक बार मुंह से वो को, वो, ओ आएगा पीछे से, क्या आएगा, ओ, ठीक है। पीछे वाला देखना है, यानी जो आपने तोड़े हैं वर्ड उसमें आप क्या करोगे, जो पहला वर्ड है उसके पीछे वाले को देखोगे कि क्या उससे निकल के आ रहा है, ठीक है, ओ। दूसरा वाला जो होगा उसका पहला वर्ड देखोगे वो किससे मिलके बना है, इसको किससे मिलके बना है देखो, आलय, यानी आ, आ है इसमें, ओ प्लस आ, क्या बना, दो टाइप के क्या होते हैं, वर्ण हो गए, हुए दो टाइप के वर्ण। इन दोनों को अब ये जो शब्द है, ये जो शब्द है इसको मिला देता हूं, देव प्लस आलय क्या बना, देवालय, देवालय बना। इस देवालय में क्या निकल के आ रहा है? जो पहला वर्ड था देव, यानी देव तक तो ठीक है, आ, जो पीछे आलय था, जो सेकंड वर्ड था आलय, वो आ गायब हो गया है, मतलब वो कहीं दिख रहा है लेकिन वो पर्टिकुलर आ नहीं दिख रहा है, आपने आ की मात्रा दिख रही है। यहाँ का अ नहीं दिख रहा, यानी यहाँ का अ गायब हो चुका है, यहाँ का आ यहाँ शामिल हो चुका है। कहीं ना कहीं क्या हो गया, दो टाइप के वर्णों का मिलाप हो गया और उस दो टाइप के वर्णों के मिलाप से एक नया वर्ड बना और उस नए वर्ड के कारण क्या होता है, जो इसमें मतलब इस इनको मिलाने से जो विकार आता है, जो परिवर्तन आता है, यानी ये आ बन चुका है, ठीक है। अभी खाली डेफिनेशन बता रहा हूँ, देखो दो वर्ण मिल चुके हैं इस वाले में, इन दो के मिलने से एक नया वर्ड बना, ठीक है। देव अपने आप में एक वर्ड था, आलय अपने आप में एक वर्ड था और उसके अंदर हमने देखे दो टाइप के वर्ण आ रहे थे और आ, ठीक है। इन दोनों वर्ड को हमने मिला दिया, यानी यहाँ संकुचित हो गए। वो रूल के अंदर मैं बताता हूँ कैसे मिलाता है, अभी खाली आप समझिए। इन दोनों को मिलाने से, यानी इन दोनों को मिलाने से एक नया वर्ड बनता है, नई व्युत्पत्ति होती है और उस इन दोनों का अपने आप में एक वर्ड बन गया, बन गया। तो इस टाइप की प्रोसेस कहलाती है संधि। यानी दो समीपवर्ती वर्णों को जोड़ने से, दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से जो नया शब्द बनता है, यानी समीपवर्ती वर्ण मिल गए तो कोई ना कोई परिवर्तन आएगा इन शब्दों में, आ गया भाई देखो ये बन गया, एक ही बन गया, यानी विकार आ गया। तो ये प्रोसेस क्या कहलाती है, संधि कहलाती है। सीधे सीधे डेफिनेशन लिखो, दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से जो विकार आता है उसको क्या कहते हैं, संधि। विकार परिवर्तन के लिए यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, ठीक है, चेंजेस के लिए। एग्जाम्पल दे दिया, अभी खाली संधि की डेफिनेशन समझा रहा हूँ, ये कैसे होता है अभी बताता हूँ, ठीक है। दो समीपवर्ती वर्ण, एक समीप क्लोज है, इसके क्लोज तो यही वाला वर्ण आएगा ना जब आप तोड़ेंगे। ये देखो, ये यहाँ का तो यूज नहीं किया मैंने, देखा मैंने क्या कहा, इसका बीच वाले का, यानी जब वर्ड को ब्रेक करते हैं आप, ब्रेक करने के बाद जो यहाँ का होगा और यहाँ का होगा, यानी ये जो सबसे क्लोज तो यही है एक दूसरे के। अब मैंने लॉ का तो नहीं पकड़ा, नहीं मैंने यौ का पकड़ा, यानी दो समीपवर्ती वर्णों को मेल कर दिया, यानी उनको जोड़ दिया। उस दो को मेल करने से एक नया वर्ड बना, ये, ये जो परिवर्तन आके एक नया वर्ड बना, इसी को बोला जाता है संधि। तो संधि की डेफिनेशन यही होती है, दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से जो विकार या परिवर्तन आता है उसको क्या कहते हैं, संधि कहते हैं, यानी ज्वाइनिंग कहते हैं। पहली चीज होगी इसकी डेफिनेशन, ठीक है। अब दूसरी चीज, एक और एग्जाम्पल देखो, ये क्या लिखा, विद्या। विद्या मतलब जानते ही हैं आप, ज्ञान शिक्षा वगैरह से संबंधित। आलय मतलब घर, ठीक है। इसमें भी कहीं ना कहीं दो वर्ण निकालो, विद्या यानी पीछे वाले की देखना है, ठीक है। विद्या, ध्या मतलब आ आ रहा है इसमें, ठीक है, आ। ये आलय, इसका पहला वाला जोड़ के समीपवर्ती आ, इन आ और आ को मिलाने के बाद मैं एक नया वर्ड बना रहा हूँ, उसको बना दिया मैंने विद्यालय। विद्यालय, देखो ये अ यहाँ से गायब हो गए और ये विद्या, ये आ ही बचा है यहाँ पे, देखो आ, यानी कहीं ना कहीं दो समीपवर्ती वर्ण मिलने के बाद एक नया वर्ण बना रहे हैं, थोड़ा सा चेंजेस कर दे रहे हैं, वो क्या कहलाती है, संधि। ये कैसे हो रहा है मैं अब बताऊंगा, यहाँ पे मत सोचना कि ये ऐसा कैसे कर दिया, आपको सिर्फ इसकी डेफिनेशन बता रहा हूँ, डेफिनेशन पे ध्यान दो। दो समीपवर्ती वर्णों का मेल होता है, एक नया परिवर्तन, एक विकार होता है और उसके कारण जो वर्ड बनता है उसको क्या कहते हैं, संधि कहते हैं, ठीक है। ऐसी संधि का यहाँ से इधर जाओगे तो संधि विच्छेद हो जाएगा, यानी इधर से उल्टा होगे तो, ठीक है। ये तो संधि की परिभाषा होगी। उम्मीद करता हूँ संधि की परिभाषा आपके समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब देखो पेपर में मैंने सात प्रकार से क्वेश्चन पूछा, अगर पहला ही आ गया आपको, दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से जो परिवर्तन आता है क्या कहलाता है, ऑप्शन समास, अलंकार, संधि, रस, आपको आता है संधि कहते हैं, ठीक है। संधि जो होती है बेसिकली तीन प्रकार की होती है। कितने प्रकार की? तीन प्रकार की। संधि कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की। एक को बोलते हैं स्वर संधि, एक को बोलते हैं व्यंजन संधि, एक को बोलते हैं विसर्ग संधि, ठीक है। स्वर संधि, व्यंजन संधि, तीसरे को विसर्ग संधि, ठीक है। ये तीन प्रकार की आपकी क्या होती है संधियां। ऐसे ही नोट बनाएंगे, ठीक है। हमने जो पढ़ना है आपके सिलेबस में दिया है उसने स्वर संधि, स्वर अ आ ई ई वाला, ठीक है। यानी स्वर संधि है तो उसमें स्वर ही का रोल होगा, व्यंजनों का रोल नहीं होगा। अब आपको जैसे आपका पेपर में क्वेश्चन आता है डायरेक्ट कौन सी संधि है पूछता है, तो जो सिलेबस के अकॉर्डिंग है उसे स्वर दे रखा है तो उसमें कहीं ना कहीं स्वर संधि होगी। यानी स्वर संधि को पहचानना बहुत आसान है। जो जब आप वर्ड को मिला रहे हैं, जब उनका विकार उनका जब वो क्लोज हो रहे हैं, तो आप जब मिलाते हैं तो जो बीच वाला वर्ड होगा वो स्वर के अंदर का होगा, आप सीधे समझ जाएंगे। विद्यालय, विद्या, आ कह रहा हूँ मैं, आ क्या है, स्वर ही तो है, है ना स्वर। तो ऐसे जो होते हैं वो स्वर संधि के अंदर आते हैं, ठीक है। अब हम इनको वन बाय वन करके पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारा काम क्या है, हम स्वर संधि को पढ़ें, ठीक है। स्वर संधि एक बार आप समझ जाओगे तो आपका यहाँ से क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या आएगा, स्वर संधि। स्वर संधि, ठीक है, स्वर संधि ये कितने प्रकार की होती है ये। अब स्वर संधि में सीधे सीधे रोल किसका होगा, स्वरों का होगा। यानी स्वर का रोल का मतलब है जो अ, आ, ई और ऐसी जो सीरीज चलती है, बड़ा ई, उ, ठीक है, ये सब चीज़ें जो चलती हैं ये स्वर संधि का रोल होने वाला है इसमें। अब आपको यही चीज़ हमने यहाँ पे सिखानी है। पहला क्वेश्चन, स्वर संधि कितने प्रकार की होती है? बेसिकली वैसे सात प्रकार की होती है, आपके वहाँ पांच दिए हैं तो आप पांच ही कहेंगे, ठीक है। उन स्वर संधि के आपको नाम पता होना चाहिए, स्वर संधि क्या होती है। और दूसरा स्वर संधि की परिभाषा क्या है। संधि की परिभाषा बताया, दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से जो नया बनता है उसको क्या बोलते हैं, जो विकार से नया शब्द बनता है उसको क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। ऐसी ही स्वर संधि की परिभाषा होगी। स्वर संधि की परिभाषा होती है अगर स्वर के बाद स्वर आए, व्यंजन नहीं आएगा, वहां याद रखना। अ के बाद आ ही आना चाहिए, अ के बाद उ ही आना चाहिए, अ के बाद ई आनी चाहिए या ई के बाद ई आनी चाहिए, इस टाइप का, यानी स्वरों का ही मेल होगा आपस में। जैसे मैंने यहाँ क्या बताया था आपको, विद्या प्लस आलय बताया था, याद है, देखो विद्या, पीछे वाले में कौन सा स्वर आ रहा है? विद्या आ आ रहा है, आ रहा है। दूसरे में आ आ गया, आलय यानी आ, यानी दो स्वर मिल गए हैं, व्यंजन नहीं है, ठीक है, दो स्वर मिल रहे हैं। इन स्वरों को मिलने से नई चीज अगर बनती है तो वो क्या बनती है? स्वर संधि के अंदर उसको रखेंगे। यानी स्वर संधि पहचानना बहुत आसान है, आप खुद ही जब पूरी सीरीज पढ़ लेंगे मेरी संधि वाली, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि कैसे करना है, ठीक है। तो स्वर संधि की डेफिनेशन लिख लीजिए। स्वर संधि किसको बोलते हैं? स्वर के बाद अगर स्वर आता है, क्या कहेंगे? स्वर के बाद अगर स्वर आता है, यानी दो स्वरों के मिलाप करने से, दो स्वरों को जोड़ने से जो विकार आता है उसको क्या कहते हैं? स्वर संधि कहते हैं। इसको लिख लो, स्वर के बाद स्वर आता है अर्थात दो स्वरों के मिलाप करने से जो विकार आता है उसको क्या कहते हैं? स्वर संधि कहते हैं, ठीक है। स्वर संधि जब आपने लिखी, मैं समझा रहा हूं आपको, एक एग्जाम्पल लिख लो, विद्यालय लिख लो, देवालय लिख लो, दोनों यही एग्जाम्पल लिखो, मैं अभी बताता हूँ ये कैसे काम करता है, ठीक। इसके जो होते हैं ये भी कितने प्रकार के होते हैं, जो आपका दिया है पांच प्रकार के, ठीक है। सबसे पहले आती है दीर्घ संधि, दूसरे आती है गुण संधि, तीसरी आती है वृद्धि संधि, चौथी आती है यण संधि, पांचवी आती है अयादि, ठीक है। स्वर संधि कितने प्रकार की होती है बेसिकली? पांच, वैसे तो सात भी होती है लेकिन पांच दी है, ठीक है। सबसे पहले कौन सी आएगी? दीर्घ संधि। पहला क्या आएगा? दीर्घ। हम इंडिविजुअल एक एक करके पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरी संधि आती है गुण संधि, दूसरी गुण संधि। तीसरी कौन सी आती है? वृद्धि संधि। चौथी कौन सी आएगी? यण संधि। और पांचवी कौन सी आएगी? अयादि संधि, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछता है निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वर संधि का हिस्सा है। सिर्फ शब्द को रट के इसमें स्वर है, इसमें व्यंजन है, इसमें अयादि है, इसमें, इससे नहीं काम चलते हैं। यहाँ भी तो फंसा सकता है आपको, कौन सा एक स्वर संधि का एग्जाम्पल, मतलब कौन, कौन सा एक स्वर संधि का भाग है, ऑप्शन देगा यण, वृद्धि, गुण और एक कहीं से और का उठा देगा, ठीक है, ये भी फंसा सकता है। आपके सिलेबस में यही दे रखे हैं चार, ये चार आपने पढ़ने ही पढ़ने, ये कंपलसरी है। उसके बाद अगर आपको टाइम मिलता है व्यंजन भी पढ़ेंगे और आप कौन से विसर्ग भी पढ़ेंगे, आपको आना चाहिए, ठीक है। ये चार दे रखे हैं, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि। अब हम लोग क्या करेंगे, इंडिविजुअल करके एक एक करके पढ़ेंगे, ठीक है। पहला जो भाग आएगा आपका वो आएगा दीर्घ संधि, वो हम समझते हैं। देखो तो पहला जो आपका आता है स्वर संधि के अंदर वो आता है दीर्घ संधि, ठीक है। स्वर संधि का सीधा सीधा मतलब मैंने बता दिया आपको, स्वर ही दिखेंगे उसमें बीच वाले वर्ड। अब देखो कैसे छांटना है, क्या छांटना है, जब हम पूरी स्वर संधि के पार्ट्स पढ़ लेंगे आप खुद ही वहां पे क्या कर लोगे, टिक सही मार के आओगे, ठीक है। पहला जो आता है देखो दीर्घ संधि, ऐसे ही नोट्स बनाना जैसे बता रहा हूँ, फिर अभी समझाते रहूंगा, ठीक। दीर्घ संधि, और दीर्घ संधि के ब्रैकेट में आप तीन शब्द लिखोगे, वो लिखोगे आ, ई और उ, ठीक है। क्या लिखोगे? आ, ई और उ। इन तीन शब्दों को आप कहाँ लिखोगे, इन तीन वर्णों को कहाँ लिखोगे, दीर्घ संधि के ब्रैकेट में। इसका क्या मतलब हुआ? इसका ये मतलब हुआ जब क्वेश्चन आपका सीधे आता है इसमें कौन सी संधि है, आप इस शब्दों को देख के सीधे बता दोगे इसमें ये संधि है। ठीक, मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्रैक्टिस जितनी करोगे, हिंदी की किताबें सबके पास हैं, मैं तरीका समझाऊंगा, प्रैक्टिस आप पे डिपेंड है। ठीक है, याद रखना ये चैप्टर पढ़ा रहा हूँ तो पेपर देने जाओगे तो यहाँ से क्वेश्चन गलत करके मत आना, ओवर कॉन्फिडेंट मत रहना या ज़्यादा कॉम्प्लिकेट मत बनाना चीज़ों को कि मुझे संधि नहीं आती मैं क्या करूँगा। मैं समझा रहा हूँ, मेरी गारंटी है, आप इस चीज़ को फॉलो करना, जो मैं बता रहा हूँ आप वो करना। दीर्घ संधि के ब्रैकेट में सीधे सीधे लिखो आ, ई और उ, ये लिख दिया होगा। अब देखो सीधा पहला क्वेश्चन जो आपका है, कौन सी संधि है। बाई चांस अगर कौन सी संधि है और उसका आंसर दीर्घ संधि है तो आपको कैसे पकड़ना है। ठीक है, दो शब्द लिख रहा हूं, उन चीजों को देखना। एक शब्द मैंने लिखा नवागत, ठीक, नवागत, प्रैक्टिस आपने करनी। दूसरा शब्द लिखा परीक्षार्थी। देखो दो शब्द लिख दिए, एक को लिख दिया नवागत, एक को लिख दिया परीक्षार्थी। परीक्षार्थी फिर समझाता हूँ, फिर नवागत समझाता हूँ। देखो नवागत प्लस परीक्षार्थी, पेपर में आया कौन सी संधि है, नवागत, ऑप्शन दे दिया व्यंजन संधि, उसके बाद जो मतलब पहला जैसे डायरेक्ट संधि से आ गया स्वर संधि, दूसरा व्यंजन संधि, या तीसरा कौन सा संधि दे दिया आपको विसर्ग संधि। पहला क्वेश्चन संधि से आ गया, संधियों के नाम आए और पॉइंट दे दिया ये। आपको क्या करना है, जो बीच वाला है इसको पढ़ना है, जो बीच वाला वर्ड होगा उसको पकड़ना है। ये है वो, वो के साथ क्या जुड़ा है पीछे से आ, क्या जुड़ रहा है आ, क्योंकि जब आप इसको ब्रेक करोगे, अभी बताता हूँ ब्रेक करना, ब्रेक करोगे तो दो वर्ड से मिलके बना होगा। ठीक है, मैंने अभी पहले बताया दो वर्णों से मिलके बना होगा और वो वर्ण मिलने के बाद एक बन गया, यानी एक चीज बन गई। आपको पहली चीज कौन सी संधि है, ऑप्शन स्वर व्यंजन और विसर्ग आ गया। पहली चीज आपको यहाँ पे पकड़ना आना चाहिए। पहला क्वेश्चन इस टाइप से आप इसको पकड़ोगे, इसमें क्या आया है पढ़ो इसको, न वा, वा के पीछे क्या है आ की मात्रा है, यानी आ क्या है अपने आप में स्वर है। क्या है आ, आ अपने आप में क्या है स्वर है। जैसे ही स्वर देखा सीधे स्वर संधि मार दो, कोई दिक्कत नहीं, कहीं से कहीं गलत क्वेश्चन नहीं है। पहला क्वेश्चन आया आपकी कौन सी संधि है, आपने सीधे मार दिया उसमें स्वर संधि है, खुश हो गया, अब एक नंबर आपका मिल गया। ठीक है, तो अब कितने बचे हैं आपको, अब वो पहुंच रहे थे 74, एक और मिल गया आपको 75 जब आप ये चैप्टर सीख रहे थे। ठीक है, यानी पहला क्वेश्चन कौन सी संधि है आपका सीधे मिल गया। क्या तरीका अपनाया आपने, आपने क्या पकड़ा इसको, इसमें बीच वाला जो लिखा है उसमें क्या आ रहा है, तो इसमें आ आ रहा था, और आ क्या है, ओ आ ई ई उ उ, ये सब क्या है, ए आई ओ औ अंक अ, ये क्या है, ये सब के सब अपने आप में स्वर है। ठीक है, आपने ये पकड़ा। पहला क्वेश्चन कैसे बोला मैंने, कौन सी संधि है, मैंने ये नहीं पूछा कि स्वर संधि के अंदर कौन सा पार्ट है, दीर्घ है कौन सा है, मैंने सिर्फ ये बताया कि कौन सी संधि है। दूसरा शब्द परीक्षार्थी, परीक्षार्थी, ठीक है। क्वेश्चन पूछा कौन सी संधि है। अब तो आपको आने लग गया, आप सीखने लग गए भाई, कोई दिक्कत नहीं है। स्वर संधि के अंदर स्वरों की बात होगी, व्यंजन के अंदर जाना ही नहीं है। ऑप्शन दिया है स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, वो बाद में पढ़ेंगे, ठीक। तीन ऑप्शन आए हैं या उपयुक्त में से कोई नहीं, चौथा ऑप्शन। आपने क्या किया, बीच वाला वर्ड पकड़ा, क्या लगा है, री, री के साथ काहे की मात्रा लगी है, ई की मात्रा, यानी इसकी मात्रा जिसको आप बोलते हैं, ठीक है, यानी ये ये वाली जो मात्रा है, ये क्या होता है, ये क्या होता है, ई, आपको पता है स्वर है। सीधे मार के आ गया आप स्वर संधि। बाहर आके अपने दोस्तों के साथ डिस्कशन कर रहे हैं, दोस्त आपका कुछ गलती लगा के आया जिसने पढ़ा नहीं है ढंग से, ठीक है, आपका एक नंबर एक्स्ट्रा मिल गया, ठीक है, आप उससे आगे निकल गए। ऐसा होगा नहीं। देखो परीक्षार्थी में आपको पता चल गया कि कौन सी संधि है। अब क्या करना है, सबसे पहला क्वेश्चन हमने देखा। दूसरा क्वेश्चन, कौन सी संधि है, इसके अंदर से ऑप्शन आ ई उ, देखिए तीन के तीन, आ ई उ, क्या है भाई ये नवागत में आ तो है, स्वर संधि के अंदर कौन सा पार्ट हो गया, दीर्घ संधि। समझे कैसे, पहले तो बताया कौन सी संधि है, उम्मीद करो कि सीधा क्वेश्चन आया कौन सी संधि है, स्वर व्यंजन और वो व्यंजन और वहां को देखना ही नहीं हुआ, इस टाइप के वर्ड में आपको दिख गया कि स्वर है तो कौन सी संधि है, सीधा आपका एक नंबर मिल गया। दूसरा पूछ दिया इसके अंदर का पार्ट, मतलब जो स्वरों के अंदर के पार्ट हैं, दीर्घ संधि वगैरह जो भी हैं, यण गुण, उसके अंदर पूछ दिया आपने आ बड़ा और ये ई और उ, क्या दिखा आपको, सीधे आ दिख गया, कौन सी संधि, दीर्घ संधि। दूसरा वही मैंने बताया परीक्षार्थी, अभी बताता हूँ, सब सिखाता हूँ, इसके रूल बताता हूँ, ठीक है। क्या दिखा, प री, सेकंड वाले में देखो ई दिखा, क्या है, दीर्घ संधि। तीसरा अगर कोई वर्ड होगा जैसे महेंद्र, महेंद्र नहीं है, आदमी को तो ये लगता है कि एग्जामिनर ने पेपर में महेंद्र की जगह महेंद्र लिख दिया, गलत दे दिया, ऐसा नहीं है, महेंद्र अलग वर्ड है, महेंद्र अलग है, ठीक है, दोनों वर्ड होते हैं। महेंद्र सेकंड वाले में देखो काहे की मात्रा ई, क्या हो गया, कौन सी संधि होगी, दीर्घ संधि। एक वर्ड और क्या लिखा, सरयूर्मी, सरयू प्लस उर्मी, काहे की मात्रा है, देखो उ, क्या है, उ, कौन सी संधि, दीर्घ संधि। इतना तो सीख गए कि दीर्घ संधि कैसे पहचानी जाती है। तीन चीजें होंगी उसमें बीच वाले में, या आ दिखेगा या ई दिखेगी या ऊ दिखेगा, तो ऐसी संधि को क्या बोला जाता है, दीर्घ संधि। अब सिखाता हूं रूल, ठीक है। ये दो टाइप के क्वेश्चन बन गए, एक तो पहले कौन सी संधि है वो सीधे पकड़ लिया स्वर, दूसरा स्वर संधि के अंदर कौन सा पार्ट है कैसे पहचानना है, ये तीन चीजें देखनी है। और कैसे अब देखो संधि विच्छेद करना पूछेगा, इसी में से घुमा के पूछेगा, वो सिखाता हूँ। देखो यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन, डेफिनेशन क्या होती है देखो, एक होते हैं ह्रस्व स्वर, एक होते हैं दीर्घ स्वर। वो स्वर वाले में पढ़ाऊंगा। ह्रस्व में क्या क्या आएगा, छोटे वाले, ठीक है, जिसको लघु वाला बोलते हैं। अ हो गया, ई है, उ है, ये इस टाइप के जो होंगे क्या होंगे, वो सब के सब किसके अंदर आएंगे, ह्रस्व स्वर के अंदर। एक ये भी आता है, रू भी बोलते हैं इसको, रू या री जो भी बोलते हैं तुम लोग, ठीक है। ये किसके अंदर, ह्रस्व। ध्यान से देखना, नोट से ऐसी बनाना है, ठीक है। दीर्घ आते हैं दूसरा, इसी का बड़ा भाई, इसकी बड़ी बहन, इसकी बड़ी बहन, ये तो बेचारा अकेला ही है, ठीक है। अब देखो इसको बोलते हैं कौन सा, दीर्घ, इसको बोलते हैं ह्रस्व, ठीक है। ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर आपको पता चल गया। अब क्या होगा, जहां कहीं भी दीर्घ संधि होगी, संधि की डेफिनेशन याद करो, दो समीपवर्ती वर्णों के मेल से, समीपवर्ती वर्णों के मेल से, दो दो शब्दों में ब्रेक कर रहा था, पहले वाले का पीछे वाला, दूसरे वाले का आगे का, ये इनका मेल होता है। मेल उनसे एक नया शब्द, नया वर्ण बनता है, मतलब उनके विकार आने से उसको संधि बोलते हैं। इसमें भी तो ये अब संधि है तो किसी भी संधि में वो डेफिनेशन लगेगी, वो दीर्घ संधि में भी लगनी ही लगनी है। कैसे पहचाने, कैसे पकड़े चीजों को, ये समझना है। देखो ये हो गया आपका क्या, ये चीज़ें आपको बता रहा हूँ, कौन सा ह्रस्व है कौन सा दीर्घ है। दीर्घ संधि की सीधी सीधी डेफिनेशन अगर आपसे पूछता है पेपर में तो सीधा सीधा मतलब है जब दो वर्ण अर्थात एक ह्रस्व एक दीर्घ, यानी इस टाइप के जब स्वर मिलते हैं, इनके मिलने से जो लघु वाला होता है, यानी जो कौन सा होता है ह्रस्व होता है, वो गायब हो जाता है, वो लोप हो जाता है। आंसर सिर्फ ये बचेंगे, जो फाइनल वर्ड बनेगा वो आंसर क्या बचेगा, आ, ई और उ। अर्थात दो समीपवर्ती वर्णों के स्वरों के मेल से, जिसमें एक है ह्रस्व है यानी छोटे वाले हैं भाई साहब, एक बड़े वाले हैं जिसमें दीर्घ, इनके मेल से ह्रस्व का लोप हो जाता है, बचता कौन सा है, दीर्घ। फिर एग्जाम्पल, वही एग्जाम्पल से देखो कौन सा बताया था मैंने आपको अभी, जैसे परीक्षार्थी बताया था, क्या बताया था, परीक्षार्थी। खुद देखो परीक्षार्थी का क्या होता है, दो वर्ड बनाओ, परीक्षा प्लस अर्थी, ठीक है। परीक्षा का मतलब पर री, ई आ रहा नहीं, बड़ा ई, और उसके बाद ओ, और ई और ओ के आने से क्या बनता है, सॉरी ये परीक्षार्थी नहीं होगा, इसको दूसरा एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, अभी मैं इसको समझाता हूँ एग्जाम्पल के अंदर, ठीक है। आप पहले तो ये समझो ये चीज़ें, यानी आपका क्या हो गया, ह्रस्व स्वर का लोप हो गया, दीर्घ का क्या हो गया, बचता है। अब आएंगे इसके एग्जाम्पल के अंदर कैसे इसको चीज़ें आपको कवर करनी। सबसे पहले इसका रूल बताता हूँ मैं आपको, उसके बाद समझाता हूँ कैसे होता है, ठीक है। एक सिंपल सी चीज़ आपने देखना, ये शब्द लिखा है जैसे मैंने क्या लिखा है, सेवार्थ। सेवार्थ यानी सेवार्थ शब्द सुना होगा, इसको समझो। देखो सेवा मतलब पहला वर्ड बनाओ सेवा प्लस अर्थ बना, इसको तोड़ो, यहां क्या आया सेवा यानी आ, दूसरे में क्या आया? अर्थ यानी औ। इन दोनों का मिलाप हुआ, आ और औ का, यानी यहाँ और यहाँ का। इन दोनों के मिलाप से जो लघु है यानी जो छोटा है, यानी जो कौन सा स्वर है, ह्रस्व स्वर है, वो गायब हो जाएगा। और जो फाइनल जो सेवार्थ वर्ड बना, सेवार्थ, इसको लिखना है, ठीक है। एग्जाम्पल अभी समझाता हूँ, रुको। सेवार्थ में से वा, वा मतलब आ, ठीक है, आ इसमें शब्द निकल के आया। यानी जब दो वर्ण ये स्वर मिल रहे हैं, इसमें ह्रस्व जो छोटा वाला है वो गायब होकर बड़ा वाला बच रहा है, यानी सेवार्थ। तो ऐसी संधि क्या होती है? दीर्घ संधि, ठीक है। अब समझाता हूँ इसके रूल, कैसे आपने इसको बनाना है पेपर में, कैसे इसको आपने सही करना है। देखो कुछ चीज़ें सिखाऊंगा, ध्यान से देखना। एक तीन सीरीज बताऊंगा, ऐसे ही नोट्स बनाना है। एक औ की सीरीज बताऊंगा, एक आ की बताऊंगा, एक ई की बताऊंगा, एक ई की बताऊंगा, एक ऊ की और एक ऊ की, ठीक है। कुछ सीरीज है। यहाँ लिखोगे औ सीरीज, ऐसी बनाना। यहाँ पे लिखोगे आ, पहले ये लिख लेते हैं, ठीक है। देखो औ क्या है? लघु है यानी ह्रस्व। औ के साथ कभी या तो औ मिलेंगे भाई साहब, या औ के साथ कभी आ मिलेंगे। औ के साथ या तो अ मिलेगा या अ के साथ आ मिलेगा, ठीक। या इस आ वाले भाई साहब के साथ भी अ मिलेगा या आ मिलेगा। यानी ऐसे ही नोट्स बनाओगे, ठीक है। जब दो वर्ड को हम तोड़ रहे हैं, उनमें पहला या तो अ होगा या आ होगा। इस अ के साथ कुछ भी हो सकता है, ये वाला अ भी हो सकता है, इसके साथ ये भी हो सकता है, ठीक है। ये मतलब आपस में है, ये ऐसे भी हो सकते हैं, हाँ ठीक है, उल्टा सुल्टा कैसे भी हो सकता है, पहला दूसरा कोई आगे पीछे। इसके साथ ये हो सकता है, इसके साथ ये हो सकता है, इसके साथ ये हो सकता है, इसके साथ ये हो सकता है। सेम कंडीशन यहाँ। ऐसा कहीं भी दिखे तो हमेशा याद रखना, मैंने क्या कहा कि दीर्घ संधि की पहचान, पहल छोटा वाला गायब हो जाता है, बड़े भाई साहब बचते हैं। यहाँ क्या हो जाएगा, आ और आ। अ की सीरीज आपस में मिली, अ अ से मिला, अ आ से मिला, आ अ से मिला, आ आ से मिला, आपस में कुछ मिले, आंसर हमेशा आ ही आएगा, ठीक है। हमेशा इस चीज़ को याद रखना है। एग्जाम्पल आपको देता हूँ, जैसे वेदाक्षर, यानी वेद प्लस अक्षर, ठीक है। देखो एग्जाम्पल ऐसे लिखना है, ठीक है। वेदाक्षर, क्या लिखा है मैंने, वेदाक्षर। कैसे तोड़ना है, सबसे पहले पूछा वेदाक्षर में कौन सी संधि है। आप तो बहुत चालू हो, दा दा मतलब आ, आ आते ही कौन सी मार के आगे दीर्घ, पता है क्योंकि आना क्या है, आ ई और उ आना है। दूसरा पूछा वेदाक्षर का संधि विच्छेद करो। ऑप्शन मैं नहीं बताऊंगा आपको, लिखित थोड़ा, चार ऑप्शन भी तो हैं, उन चार ऑप्शन को कैच करोगे। कैच करने का तरीका देखो, वेदाक्षर दिया उसने, आपने क्या करना है, आ कहाँ आता था आपको याद है, सबसे पहले दिमाग में डालना आ कहाँ पे आता था, आपको पता है कहाँ आता है, दीर्घ संधि में आता है। दीर्घ संधि में आ आता है तो दीर्घ संधि के रूल याद रखना। अ की सीरीज आपस में मिलेगी, आ से मिले अ से मिले, आ की आपस में मिलेगी, दोनों एक सीरीज है। ई ऐसी ई की सीरीज है, ऐसी ऊ की सीरीज है, अभी बताता हूँ। देखो ये जैसी मिला, अब आपने क्या करना है, संधि विच्छेद पूछा होगा, आपने क्या करना है, आ बनाना है, आपको दिमाग होना चाहिए, जो ये वर्ड टूटेंगे ना उनकी भी अपनी मीनिंग होनी चाहिए, ठीक है। ऐसे खाली फालतू के मत तोड़ देना। वेदाक्षर को तोड़ो, वेद प्लस अक्षर, अपने आप में दोनों एक शब्द हैं, ठीक है। वेद भी अपने आप में वर्ड है, अक्षर भी अपने आप में वर्ड है। तोड़ो, दो वे दो, दो के पीछे क्या आ रहा है, अ आ रहा है, ठीक है। दूसरे वाले में अक्षर, अक्षर का मतलब अ है ना, अ ही है वो, ठीक है। मैंने क्या कहा, अ की सीरीज अ से मिले, अ की सीरीज आ से मिले, आ की सीरीज अ से मिले, आ की सीरीज आ, मतलब ये भाई बहन जितने भी हैं आपस में टकराएंगे, अ वाले, अ और आ वाले, आना आ ही है। देखो अ अ, इन दोनों को मिला के जो आपका वेदाक्षर बनाना, उसमें कौन सा है, आ है। क्या है, आ है। इसीलिए कह रहा हूं, जब विच्छेद पूछेगा उस दोनों की मीनिंग होनी चाहिए और उसमें क्या होना चाहिए, अ की सीरीज होनी चाहिए और उसका फाइनल आंसर आ आएगा। सेम ऐसी कोई ऐसा वर्ड पकड़ना जिसमें दोनों जगह आ आ रहा होगा तो उसका आंसर आ आएगा। कोई ऐसा पकड़ना जिसमें पहले आ होगा दूसरा अ होगा, उसका भी आ आएगा। यानी अ की सीरीज, अ और आ की सीरीज जब आपस में टकराती है, देखो अ और आ, ठीक है, कैसे भी टकरा सकते हैं, अ के साथ अ हो सकता है, आ के साथ आ, आ के साथ अ, अ, आ, आगे पीछे कुछ भी हो, फाइनल आंसर आ ही आना है। इसका सीधा मतलब क्या है, ये कौन सी संधि है, दीर्घ संधि, पहला रूल, ठीक है। दूसरा सेम ई और ई भाई बहन है, मतलब बहन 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 बड़ी दीदी जो कहते हैं आप, इनकी भी सीरीज आपस में टकराएगी। ई ऐसी करोगे, ठीक है, ई के साथ चाहे ई आए या ई के साथ ई आए, आना क्या है, ई ही आना है। ई के साथ ई आए या ई आए, आना ई ही है। यानी ई की सीरीज आपस में टकराएगी, ई वाले आपस में टकराएंगे, कुछ भी आगे पीछे, आंसर क्या आएगा आपका, ई ही आएगा। इसका भी कोई एग्जाम्पल होगा, मैंने अभी बताया महेंद्र, दूसरा नदीस। जैसे प्रैक्टिस आपको करनी है, देखो महेंद्र बताता हूँ, महेंद्र, ठीक है, महेंद्र का क्या करोगे आप, संधि विच्छेद करोगे। सबसे पहले कौन सी संधि है, आप तो बड़े चालू हो चुके हो, ई बड़ी ई दिख रही है ना ये, इसका मतलब सीधे सीधे मार के आ जाओ दीर्घ संधि, कोई गलत नहीं करने वाला। दूसरा क्वेश्चन, कौन सा मतलब स्वर संधि है तो स्वर संधि। तीसरा क्वेश्चन, संधि विच्छेद क्या होगा। अब संधि विच्छेद करना है, आपको पता है बड़ी ई आ रही है, शब्द तो ये दिया होगा ना महेंद्र, तब पूछेगा संधि विच्छेद। आपको पता है कि बड़ी ई आ रही है, जो ऑप्शन में दिए होंगे आपको ई और ई वाले टकराने हैं और उन दोनों की क्या होनी चाहिए, मीनिंग होनी चाहिए, मीनिंगलेस नहीं होना चाहिए। तो सीधे सीधे मही प्लस इंद्र, देखो मही प्लस इंद्र, देखो मही में कौन सी ई है, बड़ी ई है, ठीक है, ई जिसको कहते हैं आप। इंद्र में कौन सी है, छोटी ई है। अब देखो ई सीरीज आपस में टकराई, रिजल्ट तो फाइनल क्या दिया, ई ही दिया। इस ई का आंसर का मतलब सीधे सीधे कौन सी संधि है, दीर्घ संधि, ठीक। सेम चीज जैसे एक एग्जांपल नदीस, नदीस, ठीक है, खुद बनाओ इसको प्रैक्टिस करके। नदी, नदी, पहले ई है ना बड़ी, कौन सी संधि, दीर्घ संधि। संधि विच्छेद पूछेगा, दो वर्ड में टूटे होंगे, ऑप्शन देखना टूटे होंगे, उन दोनों के पीछे ई वाली सीरीज आनी चाहिए। जो पहला है वो ई वाला होना चाहिए खत्म पे, दूसरा शुरू जो हो रहा है ई पे खत्म होना चाहिए, ठीक है, मतलब ई से शुरू होना चाहिए। तो दोनों को जब जोड़ रहे हो तो आंसर क्या आना है, ई आना है, ठीक है। नदी प्लस ईस, ठीक है, नदी प्लस ईस, ठीक, क्या हो गया, नदी। अब देखो तीसरा आएगा ऊ सीरीज, ऊ भाई साहब, ऊ भाई साहब, ऊ के साथ कोई भी आए, खुद आए, छोटे भाई साहब, बड़े भाई साहब, बड़े ऊ के साथ कुछ भी आए, छोटे आए, खुद आए, ये आपस में टकरा सकते हैं, ये भी आपस में टकरा सकते हैं। फाइनल आना ही बड़े भाई ने है, ठीक है। ये यहाँ कहीं भी होगा वो भी होगा दीर्घ संधि, ठीक है। आपको ये सीरीज भी क्या करनी है, ध्यान से रखनी है। अब इसका भी तो कोई एग्जाम्पल होगा, जैसे सूर्योदय को क्या बोलते हैं, भानुदय, ठीक है। जैसे देखो शब्द लिख रहा हूँ भानुदय, ठीक है, भानुदय। प्रैक्टिस कर लेना, मैं पहले बताऊँ बिना प्रैक्टिस के नहीं होगा। आपसे पूछा कौन सी संधि, आपने देख दी बड़ी यू, ऊ देख दिया आपने, खुश आप मार के आगे दीर्घ संधि। खाली संधियों के नाम पूछे, खुश आप स्वर मार के आगे। पूछ दिया संधि विच्छेद क्या है, आपने पकड़ा इसको, आपने कहा ये तो भाई ऊ है। अब ऊ है, चार ऑप्शन दिए होंगे, आपको ये पता चल जाएगा ऊ कहाँ आता है, जहाँ ऊ की सीरीजें टकराती है, लेकिन पहले और दूसरे वाले की कुछ मीनिंग होनी चाहिए। कैसी मीनिंग? भानु, भानु मतलब सूर्य, यानी छोटा ऊ। उदय, उदय मतलब जो उदित होता है, ठीक है, उदय बड़ा मतलब दूसरा ऊ। ऊ और ऊ कुछ भी टकराएं ऊ की सीरीज आपस में, आना बड़ा ही वो है, आया तो है बड़ा ऊ, भानुदय हो तो गया। ऐसे ही मैंने अभी बताया जैसे आपको क्या कहते हैं सरयू उर्मी, सरयू प्लस उर्मी, क्या थोड़ी देर पहले बताया था, देखो सरयू उर्मी, ठीक है, सरयू उर्मी जिसको कहते हैं, क्या आया, बड़ा ऊ की मात्रा, खुश आप कौन सी मार के आगे दीर्घ, आ ई उ याद रखना, ठीक है। अब संधि विच्छेद पूछा, सरयू ऊ हो गया प्लस उर्मी ऊ हो गया, ऊ और ऊ मिलके क्या बना रहे हैं, बड़ा ऊ बना रहे हैं, बस बंद हो गया। इस प्रकार से आपकी दीर्घ संधि क्या होती है, समाप्त होती है। प्रैक्टिस करना। दूसरा जो आता है वो आती है आपकी गुण संधि। जो पार्ट आता है वो आता है गुण संधि, ठीक है। बहुत आसान है, आप लोगों ने इसको बहुत टफ बना रखा है, है नहीं एक्चुअली इतना टफ, ठीक है। गुण संधि देखो, जैसे वहां मैंने आपको लिखा था आ ई और उ, इसके ब्रैकेट में आप लिखोगे ए ओ आर, ठीक है। पहचानने का तरीका ए ओ आर, इन तीन शब्दों को आप इसके ब्रैकेट में लिखोगे, ठीक है। सेम चीज पेपर में, अब देखो समझाता पहले अभी हूँ, पहले कुछ शब्द लिख रहा हूँ, ठीक है। जैसे एक शब्द लिख दिया नरेंद्र, ठीक है। कौन सी संधि है पूछा, ऑप्शन पहले पहले खाली संधि से, ठीक है। ऑप्शन आ गया वहाँ स्वर संधि, व्यंजन संधि, अयादि संधि, ठीक न, मतलब सॉरी क्या, विसर्ग संधि, ये ऑप्शन आया। अब आपने कहा यार इसमें तो ए दिख रहा है, ए किसमें होते हैं, स्वर संधि के पार्ट है भाई, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पहला वाला जो क्वेश्चन का तरीका होगा स्वर संधि। महेंद्र का, नरेंद्र कहो महेंद्र को, महेंद्र नहीं कह रहा हूँ, वो भी स्वर संधि है, महेंद्र कहो इसकी जगह ए आ रहा है। परोपकार कहो, देखो परोपकार, क्या आ रहा है? ओ आ रहा है ना सेकंड वाले में, ओ। मतलब आपने कौन सा वाला चेक करना है जहां पे से वर्ड टूटते हैं, ये नहीं कि आप पौ पकड़ रहे हो या इधर का पौ पकड़ रहे हो। जहां आपको दो वर्ड को लगता है कि यहाँ पे से दोनों जुड़े हुए हैं उनको पढ़ना है, यानी पहला भी एक वर्ड टाइप का बन रहा हो, दूसरा भी कोई ना कोई शब्द बन रहा हो, तब उसको वहां पे आप ब्रेक करेंगे, ठीक है। यहाँ क्या बना? ओ। यहाँ क्या बना? ए। एक ए क्या आते हैं? स्वर। ओ क्या होता है? स्वर। तो क्या है? स्वर संधि तो है। एक चीज और ध्यान से देखना, एक मात्रा लगी होती है तो उसको ए बोलते हैं, ऐसी अगर यहाँ दो मात्रा लगी होगी तो उसको आई बोलते हैं, ठीक है। ये ठीक, मतलब ये ये सिंगल आ जाएगा आप यहाँ पे। ये अगर ये सिंगल मात्रा होगी आई बोलते हैं, यहाँ डबल होती है, यानी जहाँ डबल होगी यानी उसका मतलब वो ये लगा हुआ है, और यहाँ पे अगर सिंगल है तो उसका मतलब ये ए ये लगा है, ठीक है। इसको ध्यान देना। देखो अब वो स्वर जब मैं आपको पढ़ाऊंगा वो चीज़ें, पहली चीज़ क्या है, कौन सी संधि है। दूसरा, जब आपको पता चल गया स्वर संधि है तो स्वर संधि के अंदर कौन सा पार्ट है, वो गया आ ई उ, वो जमाना गया, थोड़ा एडवांस चले गए, हम आगे बढ़ रहे, क्योंकि हम इंसान प्रोग्रेसिव होता है ना, आगे को बढ़ता है, हम पीछे क्यों आए, हम उससे आगे चले गए। ए ओ अर, तीन ही शब्द याद रखने हैं, ए ओ अर। क्या है? ए गुण संधि, परो गुण संधि, महर्षि, महर्षि, महर, महर्षि, महर, अर आ रहा है ना, अर, महर, देखो अर क्या है? गुण संधि, अर। समझे? गुण संधि पहचानना इतना आसान है, ए ओ अर। अब आपसे आपसे वहां कंफ्यूज हो गया, आपको दीर्घ भी दिखा वहां गुण भी दिखा, अरे भाई दीर्घ क्यों मारोगे, कहाँ आ रहा है इसमें आ, कहाँ आ रहा है इसमें ई, कहाँ आ रहा है इसमें ऊ, दिख ही नहीं रहा मुझे तो, मुझे तो नरेंद्र दिख रहा है, ए दिख रहा है, मुझको नरांद्र थोड़ा दिख रहा है, नरांद्र होगा तब होगा, नरा आ, वो तो वर्ड ही नहीं होता, ठीक है। जब ये दिख नहीं रहा है तो भाई क्यों तुम दीर्घ के पीछे पड़े हो, गुण में जाओ ना, तुम्हें तो आ गया, अब तो तुम होशियार होने लगे हो। ए ओ अर, इसको बोलते हैं गुण संधि, ठीक। इसको कैसे पहचानना है, इसको कैसे पकड़ना है, ये तो मैंने आपको बता दिया। अब इसमें भी तो संधि विच्छेद पूछ सकता है, कैसे सॉल्व करें। देखो जब हमने अभी दीर्घ संधि पढ़ी और आ वाले आपस में लड़ रहे थे, कभी ओ ओ से मिल रहा था, कभी ओ आ से, कभी आ ओ से, यानी चल रहा था, ओ वाले ओ और आ वाले आपस में भिड़ रहे थे, आगे पीछे आते रहेंगे। ई और ई वाले आपस में भिड़ रहे थे, ऊ और ऊ वाले भिड़ रहे थे, ये तो आप जान चुके हैं। अब ये क्या हो गया था, ये कि परिवार के थे, और जीत कौन रहा था उस टाइम दीर्घ संधि में? बड़ा भाई हमेशा, क्योंकि उसका फाइनल रिजल्ट ये आ रहा था, जो फाइनल वर्ड बन रहा था उनमें ये था, वो जीत रहा था, विजेता था। इनको लगा आंतरिक कलह करने से कोई फायदा नहीं, आपस में लड़ने से कुछ फायदा नहीं होता है, तो ओ और आ एक हो गए। कौन? ओ और आ, पहला वही घर था भाई, वो एक हो गए। उसने कहा हम और उसे लड़ते हैं, ठीक है। कैसे पहचानना है देखो, ऐसे ही नोट्स बनाना, ओ और आ, ये दोनों भाइयों ने कहा हम आपस में लड़ रहे हैं, अपना ही नुकसान कर रहे हैं, हम एक हो जाते हैं। अब हम लड़ेंगे किसी और से, किसी और कौन, स्वर संधि पढ़ रहे तो व्यंजन तो होगा नहीं, क ख ग घ तो होगा नहीं, जाएंगे ई ई उ ऊ की ओर ही, ठीक है। इन्होंने कहा हम एक काम करते हैं, इनको हराते हैं, इनको हराते हैं और इनको हराते हैं। यानी ये क्या करने लगे आपस में, सॉरी यहाँ पे री कर देना, एक बीच में आ जाए, ये ये हो गया ई ई उ ऊ और री, ये भी होता है, री यानी रू भी बोलते हैं इसको, ठीक है, रू ही होता है वैसे तो इसको, आप हम लोग पहले से पता है हिंदी कैसी हमारी। इसको इन तीनों को आपस में मतलब इनने एक प्लान बनाया कि हम एक हो जाते हैं, यानी ये एक हो गए। अब किससे लड़ने आए, इनसे लड़ने आए, हम इनसे भिड़ेंगे, ठीक है। अब क्या होगा इस संधि में, या तो औ और औ के साथ ये आएंगे दोनों भाई साहब, यानी कभी औ के साथ ई दिखेगी, कभी औ के साथ ये ई दिखेगी, कभी आ के साथ ई दिखेगी, कभी आ के साथ ई दिखेगी, ऐसे ही बनाना है। कभी ये औ के साथ ऊ वाली सीरीज आएगी, कभी आ के साथ ऊ वाली सीरीज, आगे पीछे कुछ भी हो सकता है, कभी औ और आ के साथ री वाली सीरीजें दिखना शुरू हो जाएंगी, ठीक है। एग्जाम्पल मैं समझाऊंगा। इन्होंने कहा हम आपस में लड़ना बंद करके इनसे लड़ते हैं, औ की सीरीज इससे लड़ेगी, मतलब और आ, ये दो एक होंगे, ठीक है, एक साइड ये होंगे, पीछे से ये होंगे, मतलब जब वर्ड ब्रेक कर रहे थे पहले ये आएंगे, पहले ये आएंगे, पीछे जब ब्रेक हो जा रहा था उसके बाद ये आएंगे, या ये आएंगे, या ये आएंगे, या ये आएंगे। इन्होंने आपस में लड़े, जब बताओ ये कौन सा कम शक्तिशाली है, तुम दो हो तो हम भी तो दो हैं, ठीक है, ये बेचारा थोड़ा कमजोर है इसलिए थोड़ा, इनकी कोई रिजल्ट नहीं निकल पा रहा था आपस में लड़ने से। अब कब तक लड़ते रहेंगे, तो कोई मध्यस्थ आता है, तीसरा पक्ष जो इनको बचाने की कोशिश करता है। इसीलिए बचाने के बाद तीन लोग आते हैं, इन दोनों की जब लड़ाई होती है तो बचाने के लिए ए आता है, इन दोनों की लड़ाई होती है बचाने के लिए ओ आता है, इन दोनों इनकी लड़ाई इसके साथ होती है तो बचाने के लिए अर आता है। ऐसे ही नोट्स बनाए जाते हैं, यही पढ़ने का सलीका तरीका होता है, इसी से सिलेक्शन होता है, ठीक है। हवा में शब्द रट के तुम लोग क्या करते हो, महेंद्र रट के जाते हो, वो महेंद्र देता है, तुम्हें यही पता नहीं चलता महेंद्र और महेंद्र क्या है। भाई ऐसे पढ़ोगे कभी मात नहीं खाओगे किसी एग्जाम में। तुम बीएड का पेपर देने जाओ, तुम किसी उत्तराखंड पीसीएस में कोई भी पेपर देने जाओ, कहीं नहीं अटकोगे, ठीक है। इस तरीके से जब इन लोगों का तय हुआ कि हम आपस में नहीं लड़ेंगे, अब हम दो एक हो गए, इनसे लड़ेंगे, बराबर थी शक्ति, तो मध्यस्थ आए और कौन आए, ए ओ अर। ए ओ अर जहां दिखेगा उस संधि का नाम होगा गुण संधि, ठीक। अब आपको एग्जाम्पल समझाता हूँ। पहला देखिए कौन लड़ रहे हैं, ऐसी बनाना, ठीक है। देखो और आ साथ थे, लड़े किसके साथ ही, औ और आ आपस में एक हुए, ये किसके साथ लड़े, ई और ई के साथ, ठीक है। आगे पीछे कुछ भी आ सकता है। तो ई और ई के साथ लड़े तो रिजल्ट क्या निकला, मतलब कौन मध्यस्थ आया, ए आया। अब आपने इसके एग्जाम्पल समझने कैसे इसको बनाया जाएगा, ठीक है। पहला, जैसे मैं आपको कोई वर्ड देता हूँ नरेंद्र, क्या दिया मैंने, नरेंद्र, ठीक। प्रैक्टिस आपको करनी है, मैं खुद कह रहा हूँ, ठीक है। नरेंद्र, पहली चीज कौन सी संधि, ए दिख गया। अभी थोड़ी देर पहले कहा ना, जब एक मात्रा होगी तो ए, और जब यहाँ पे दो मात्रा होंगी तो ये सिंगल वाला, ठीक है, आई जिसको बोलते हैं। नरेंद्र कौन सी संधि है, गुण संधि। अब पेपर में आपसे क्वेश्चन पूछता है इसका संधि विच्छेद करो, आप तुरंत क्या करना है, इस बीच वाले को क्या है ये पकड़ लेना, ये पकड़ लिया आपने ए, ए आती है आपके दिमाग में आके कि गुण संधि, क्योंकि आ, आ, ई और उ ये क्या था, दीर्घ। आपने सीधे ये पकड़ा, आपने ये लिख देना नीचे से, आपके दिमाग में आ गया गुण संधि। तुरंत याद करना गुण संधि के लिए क्या कंडीशन थी, मेरी कहानी याद करना भाई। और आ एक हो गए थे और अलग अलग से लड़ रहे थे, ठीक है, तभी जाके ये मध्यस्थ साहब आते हैं, ठीक। अब उसने ऑप्शन दिए होंगे, आपको ऑप्शन क्या पकड़ने हैं, ऐसे होने जिसकी ऑप्शन जो ब्रेक करके दिए होंगे उसने उसकी मीनिंग भी होंगे, ठीक है। जैसे उसने कुछ भी दिया होगा, अब हमने तो पता है हमें तो इसका क्या होता है, नर प्लस इंद्र, नर मतलब मानव के लिए यूज है, इंद्र मतलब पता ही है आपको, ठीक है। ये दे दिया। अब आपने क्या है, आपने कहा ए है, ए कब आता था आपको पता है, जब आपको पता है अ की सीरीज ई से लड़ रही थी, ठीक है। चेक करो तो इसमें ओ है नहीं, नर न र ओ आया। सेकंड वाला इंद्र ई आया, और ई की सीरीज जब आपसे लड़ रही थी या आ के साथ ये ई वाले लड़ रहे थे, जब सभी पहले ओ वाले लड़ रहे थे, इसके साथ ई वाले लड़ रहे थे, फाइनल रिजल्ट ए आ रहा था, आ तो गया भाई फाइनल ए, तो इसका आंसर क्या होगा, कौन सी होगी आपकी गुण संधि होगी, ठीक है। ऐसी एक दो एग्जाम्पल और समझा रहा हूँ, देखो अ और आ, अ और आ के साथ तो हो गया, अब अ और देखिए अ और आ जो है ये किसके साथ भिड़ते हैं, अब ओ वाली सीरीज के साथ, ठीक है। इनके साथ भिड़ेंगे तो क्या आएगा, मैंने आपको बता रखा है ओ आएगा, ठीक है। एग्जाम्पल आपको दिखा रहा हूं, जैसे देखिए परोपकार एक वर्ड है, क्या है, परोपकार। अब देखिए परोपकार मतलब ओ आ रहा है, देखो यहाँ पे ओ, ओ आते ही आप समझ जाना गुण संधि है, ठीक है। संधि विच्छेद करना है, आप क्या करोगे, सबसे पहले इसमें देखोगे ये ओ आ रहा है और इनको तोड़ोगे तो क्या तोड़ेगा, पर प्लस उपकार, यानी पर मतलब दूसरा उपकार, ठीक है, उपकार समझ रहे होंगे, पर प्लस उपकार। देखो अब पर रॉ, रॉ आया यानी औ, और उपकार मतलब उ, ठीक है। तो औ और उ मिलके क्या बन गए हैं, ओ, यानी औ और औ वाली सीरीज उ के किसी सीरीज के साथ लड़ेगी तो क्या बनेगा, औ बने, ओ बनेगा, ठीक है। एक अन्य चीज, एक अन्य एग्जांपल बताता हूँ, जैसे सूर्य की ऊर्जा को क्या होता है, सूर्य ऊर्जा। जैसे एक एग्जांपल देखो, सूर्योर्जा, इसका मतलब क्या है, सूर्य की ऊर्जा, नहीं सूर्य प्लस ऊर्जा, ठीक है। अब देखो ये कैसे बनेगा, सूर्यो यानी सूर्यो, सूर्य, सूर्य को देखो सूर्य ओ बना, ओ के साथ ऊर्जा का उ आया। जब अ और उ की सीरीज टकराएगी तो हमेशा ओ आएगा। देखो सूर्यो, ओ आया तो क्या बन गया ये, कौन सी संधि होगी, गुण संधि। आपको छांटना भी आ गया, ठीक है। एक ऐसी लास्ट एग्जांपल दे देता हूँ आपको, जैसे महर्षि, ठीक है, महर्षि। अब इसमें देखो महर्षि का क्या होता है, महा प्लस ऋषि, ठीक है, यही होता है ना महा प्लस ऋषि। महर्षि, अर आ रहा है, देखो म हर, अर आ रहा है ना, तो अर पढ़ते ही आपको क्या आ गया, स्वर संधि के अंदर कौन सा होगा, गुण संधि होगा। और महा, महा आ आ रहा है ना, यहाँ पे देखो ये आ आ गया, और ये कौन सी सीरीज आ गई साथ में, री या रू, जिसको जो भी बोलते हैं आप, ठीक है। जब मैंने कहा अ या आ की सीरीज री के साथ टकराएगी तो अर बनेगा, तो ये क्या बन गया, अर बन गया। तो ये कौन सी संधि होगी आपकी, गुण संधि, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये सेशन समझ में आया होगा। दो, दो तीन छोटे से सेशन और बचे हैं इसके, आपकी संधि क्या हो जाएगी कंप्लीट। अब आपको क्या करना है, जितने भी इसके एग्जाम्पल है, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए फायदेमंद होगा। जो चीज़ आपको समझ नहीं आई होगी, मैंने आपको व्हाट्सएप नंबर दिया, आप उसमें मुझे पूछ रहे हैं, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you.